Hi viewers, welcome to my channel health tips, the best pregnancy centric channel. दोस्तों, डिलीवरी के कौन से लक्षण और सिम्टम्स होते हैं जिन्हें महिला जान ले तो उसके लिए बहुत ही आसान होता है ये समझना कि शिशु के जन्म का समय निकट आ गया है। वीडियो को जरूर देखिए अंत तक बिना स्किप किए। दोस्तों, गर्भावस्था के अंतिम चरण तक आते ही महिला को ये डर और चिंता सताने लगता है कि कैसे और कब मैं समझ पाऊंगी कि मेरी डिलीवरी का टाइम नजदीक आ गया है। दोस्तों, इसमें सबसे बड़ा महत्वपूर्ण संकेत ये होता है कि बच्चा इस दौरान पेट के नीचे की ओर सिमट कर रह जाता है और आपको पेट के नीचे के हिस्से में भारीपन महसूस होने लगता है, तो समझ लीजिए कि डिलीवरी का टाइम नजदीक आ गया है। दूसरी बात, यदि आपको अधिक और बार-बार पेशाब आने जैसा महसूस हो तो भी आप समझ लीजिए कि डिलीवरी का टाइम नजदीक आ गया है। ऐसा इसलिए होता है कि जो बच्चे का सर होता है वो मूत्राशय के बहुत ही नजदीक आ जाता है, जिससे कि ब्लैडर पर दबाव पड़ता है और बार-बार पेशाब आने को होता है। तीसरी बात है डिस्चार्ज, यानी कि योनि से स्राव तेजी से होने लगता है और ये स्राव सफेद या पीले रंग का दिखाई देने लगता है। तो बहुत अधिक स्राव होने पर भी समझ लीजिए कि डिलीवरी का समय नजदीक आ गया है। चौथी बात, अगर आपको इस आखिरी दौर में कुछ-कुछ अंतराल में यानी कि आधे से लेके एक घंटे के बीच में दर्द महसूस होने लगे, इस दर्द को आप ऐसे महसूस करेंगे जैसे आपको पीरियड्स आने का दर्द होता है। उस तरीके से अगर आप इसे फील करती हैं, जो कि पेट से लेकर कमर और कमर के निचले हिस्सों में ये दर्द उठे, तो समझ लीजिए कि प्रसव का समय नजदीक आ गया है। पांचवी बात, गर्भ में पानी की थैली का टूटना या फिर ऐसा महसूस होना कि थैली फटने वाली है। हालांकि ये सभी महिलाओं को नहीं होता है, तो ये भी एक लक्षण होता है normal delivery के निकट आने का। तब आपको तुरंत अपने डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। छठवीं बात, योनि से रक्त का स्रावित होना, ये भी एक इसका मुख्य लक्षण होता है। इसमें होता क्या है कि शिशु का जो सिर होता है वो श्रोणि गुहा तक आ चुका होता है, जिसके कारण गर्भाशय की मुख की जो छोटी रक्त वाहिनियां होती हैं वो टूट जाती हैं, जिनसे कि रक्त का स्राव होने लगता है। दोस्तों, इसमें normal delivery के अन्य लक्षण कुछ इस प्रकार से हैं कि इसमें महिला का चेहरा बिल्कुल सुस्त और मुरझाया हुआ लगने लगता है और उसे पसीने आने लगते हैं, तो ये समझ लीजिए कि डिलीवरी का समय नजदीक आ गया है। साथ ही साथ महिलाओं को उठने और बैठने में दिक्कत महसूस हो, इसके साथ ही महिला के स्तनों में बहुत तेज दर्द होने लगे, पेट में मरोड़ उठने लगे, दस्त लगे, पेट में खुजली और साथ ही जलन महसूस हो, तो ये भी normal delivery के लक्षण हैं। इनसे गर्भवती महिला को समझ जाना चाहिए कि डिलीवरी का समय नजदीक आ गया है। तो दोस्तों, वीडियो आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताएं और मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियोस को ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर करें। तो दोस्तों, ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए देखते रहिए मेरे चैनल हेल्थ टिप्स को और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए stay safe, stay healthy and thanks for watching my videos.